हमारा जेन्युइन बात उस पर कायम है। इनजेन्युइन होता, गलत होता, एक का तो वादा करके आए थे ना भाई राष्ट्रीय जनता दल वाले, दूसरे की बात तो इसलिए हो गई कि उन्होंने कहा कि नहीं नहीं हम तो दो के ही डिमांड पे थे कि वामपंथ को भी देना है, तो ना आप वामपंथ को दिए या उन लोगों ने लिया, और जो हमारा हिस्सा है वो भी हमको नहीं दे रहे हैं। तो ये तो एक तकलीफ की बात है। हमारे साथी दल अगर कुछ ऐसा बोल रहे हैं, हमारा मजाक उड़ाने के स्टाइल में अगर राय दे रहे हैं, तो प्लेटफॉर्म बना हुआ है, वो प्लेटफॉर्म इंडिया गठबंधन का प्लेटफॉर्म है। इंडिया गठबंधन में हर पार्टी का शीर्ष नेतृत्व बैठता है। हम लोग जैसे जितने भी कार्यकर्ता हैं ये तो बैठते नहीं हैं, जो बयान दे रहे हैं वो भी बैठते नहीं हैं, उनका शीर्ष नेतृत्व बैठता है। अगर उनकी बातें वो अगर कहते हैं तो फिर वो एक सीरियस बात हो जाती है। नॉन सीरियस प्लेयर्स के बातों का हम क्या उसका जवाब।
नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation, मैं आपके साथ अभिजीत सिंह। देश में पांच राज्यों में चुनाव हुए, जिसके चुनाव के नतीजा भी सामने आ गए, जहां तीन राज्यों में भारतीय जनता पार्टी है वो प्रचंड बहुमत से सरकार बनाई है, तो वहीं कांग्रेस को सिर्फ एक ही जगह जीत मिली है। तो जिस तरह से जो पांच राज्यों में चुनाव हुआ उसके बाद अब bihar की भी राजनीतिक है वो गर्माती दिख रही है। bihar में भी अब बयानबाजी है वो शुरू हो गई है और जिस तरह से कहें तो इंडिया अलायंस के घटक दल भी आपस में बयानबाजी करना शुरू कर दिए हैं और साफ तौर पर जो हार मिली है उस पर कांग्रेस के ही दोषी बताते हुए नजर आ रहे हैं इंडिया अलायंस के लोग। और साफ तौर पर bihar सरकार के मंत्री अशोक चौधरी भी कह रहे हैं कि क्षेत्रीय पार्टी को नहीं ले गए इसलिए वो कांग्रेस की हार मिली है। इसे बात करने के लिए हमारे साथ हैं कांग्रेस के विधायक दल के नेता हैं डॉक्टर शकील अहमद खान। कैसे देख रहे हैं आप जिस तरह से पांच राज्यों में चुनाव हुआ और आप इंडिया अलायंस में ही अपने आपस में बयानबाजी शुरू हो गया, सिर्फ आप ही को कांग्रेस दोषी मान रहे हैं कांग्रेस को?
जाहिर सी बात है कि कांग्रेस पार्टी इन सब जगहों पर चुनाव लड़ रही थी, बहुत ही मजबूती के साथ उसने अपना चुनाव लड़ा। कांग्रेस पार्टी के नेता, कार्यकर्ता सभी लोग बड़ी मेहनत से इन तमाम क्षेत्रों में लगे, तमाम राज्यों में लगे, और हम अपना, हमने अपना पूरा जितना कहते पूरी ताकत उसमें झोंकी। अब जनता का मन था, जनता का मन यहाँ तक हमारे पक्ष में पहुंचा, विपक्ष में पहुंचा, हमारा वोट परसेंटेज बढ़ा। गोया के भारतीय जनता पार्टी जो चाहती थी कि कांग्रेस मुक्त भारत हो जाएगा, तो ऐसा हुआ नहीं। इस चुनाव ने भी दस लाख ज़्यादा वोट हमको दिया, एक जगह हमारी जीत हुई। जमहूरियत में और इलेक्शन के प्रोसेस में, इलेक्शनिंग में जीत और हार होती रहती है, सबकी होती है। जो आज हम पर कटाक्ष कर रहे हैं वो भी हारे हैं, वो भी जीते हैं, तो सवाल उसका नहीं है। सवाल ये है कि दोहरे ताकत के साथ फिर हम चुनाव लड़ेंगे, फिर चुनाव में अभी जाएंगे, दो हज़ार चौबीस में जाएंगे, उसकी फ़िक्र हमको नहीं है। हाँ, ये ज़रूर सी बात है कि तकलीफ़ होती है, अफसोस होता है, इतनी मेहनत करने के बावजूद हुआ।
ऐसा रिजल्ट आया। और फिर भारतीय जनता पार्टी का तंत्र विद्या भी बहुत मजबूत विद्या रहता है। तो ये सब चीज़ें बातें जो हैं वो हमारे साथी दल अगर कुछ ऐसा बोल रहे हैं, हमारा मजाक उड़ाने के स्टाइल में अगर राय दे रहे हैं, तो प्लेटफॉर्म बना हुआ है। वो प्लेटफॉर्म इंडिया गठबंधन का प्लेटफॉर्म है। इंडिया गठबंधन में हर पार्टी का शीर्ष नेतृत्व बैठता है। हम लोग जैसे जितने भी कार्यकर्ता हैं ये तो बैठते नहीं हैं, जो बयान दे रहे हैं वो भी बैठते नहीं हैं, उनका शीर्ष नेतृत्व बैठता है। अगर उनकी बातें वो अगर कहते हैं तो फिर वो एक सीरियस बात हो जाती है। नॉन सीरियस प्लेयर्स के बातों का हम क्या उसका जवाब दें?
लेकिन नॉन सीरियस प्लेयर के बात कर रहे हैं, लेकिन इंडिया अलायंस में आप लोग हैं, तो इस तरह का बात करना कहाँ तक उचित है? जिस तरह से आप आपस में ही आप लोग रहेंगे तो अलायंस किस बात का?
उचित नहीं है।
आप लोग जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी तो कही थी कि पांच राज्यों को चुनाव होने दीजिए, आप लोग बिखर जाइए, लग तो रहा है उसी तरह से।
जिसको जिसको जितनी अकल होती है और जो जितनी गंभीरता से राजनीति में परिपक्व होता है वो वैसी बात करता है। कांग्रेस पार्टी भारतीय जनता पार्टी के साथ उसका हमेशा से राजनीतिक वैचारिक संघर्ष रहा है। हम लोग तो वो है नहीं कि आज इधर हैं उधर कूद के चले जाएंगे, कूद काद करने वाले लोग नहीं हैं, संजीदगी से सियासत करते हैं। भारतीय जनता पार्टी का विचार आर्थिक विचार हो या सामाजिक विचार हो, वो देश के और समाज के लिए ख़तरनाक है, उस पर हम लोग कायम हैं। और इन्हीं बातों की वजह से इंडिया गठबंधन बना और उसमें नीतीश जी का एक अपना अहम रोल है, उससे कभी किसी ने इनकार नहीं किया। तो हम लोग टीका टिप्पणी तो नहीं करते हैं, जनता दल यू पे हो, राष्ट्रीय जनता दल पे हो, लेफ्ट, कोई टीका टिप्पणी नहीं करते, सब साथी हैं। तो सब साथी जब हम हमको कोई रिजल्ट आया है उसके ऊपर भी कोई बात कहनी है तो उसका एक तरीका होता है, तो उस तरीके को अपनाएं तो ठीक रहेगा। अदरवाइज़ बोलने को तो बहुत सारी बात हम भी कह सकते हैं, इसका कोई समय है क्या? इंडिया गठबंधन के बीच में सब नेता बैठेंगे, बात कर लें कि क्या हुआ नहीं हुआ।
लेकिन bihar में देखा जाए तो कांग्रेस को तवज्जो नहीं मिल रहा है। जिस तरह से आप लोग कई कैबिनेट विस्तार की बात करें, कैबिनेट विस्तार भी धरा रह गया, लेकिन कांग्रेस को तवज्जो bihar में नहीं मिल रहा है, तो इसे कैसे देख रहे हैं?
देखिए, जो शिकायत दूसरे राज्यों में क्षेत्रीय दलों को होता है, वैसी शिकायत कांग्रेस चूँकि यहाँ कम संख्या वाली पार्टी है, हमारा आकार बहुत बड़ा है, संख्या बल पे हम कमज़ोर हैं, तो इस तरह का मजाक लोग उड़ा लेते हैं, तो उड़ाया जाए, लेकिन ये सब चीज़ें याद रखने वाली हैं,
अपना भी समय, मतलब कांग्रेस का भी समय bihar है।
या याद रखने वाली चीज़ें होती हैं ये सब। हम तो राय देंगे, इसलिए मैंने कहा कि जो लोग संजीदा सियासत करते हैं, गंभीर सियासत करते हैं, कुदुक कुदुक के इधर उधर नहीं जाते हैं, वैचारिक तौर पर एक जगह रहते हैं, वो गंभीर लोग होते हैं, हम लोग गंभीर लोग हैं, तो इसीलिए उस पर हमको कोई उसके ख़िलाफ़ कोई बात नहीं कहनी है। इंडिया गठबंधन के अंदर सारी कमिटीज़ वगैरह सब बनी बनी हुई है, उस पर बात होगी, मेरा ऐसा विश्वास है।
कैबिनेट भी आपका जो विस्तार की बात करें वो भी रह गया।
कैबिनेट के मामले आपको बता देते हैं, राष्ट्रीय जनता दल, वामपंथ और कांग्रेस, ये एक ब्लॉक है, ये एक ब्लॉक है। राष्ट्रीय जनता दल के साथ हमारा पुराना संबंध अलायंस है, लेफ्ट पार्टी के साथ भी पुराना संबंध अलायंस है। तीन पार्टी का अलायंस एक तरफ और जनता दल यू के साथ हमने मिलकर के सरकार बनाई, गोया कि चारों का अलायंस है। तो पहला अलायंस जनता दल के साथ, हम हमारा डिमांड किससे है? जनता दल से, जनता दल आरजेडी से है। और यह बात उनके शीर्ष नेतृत्व के सामने हुई। इस बात को, इस डिमांड को, जो हमारा हक है, उस डिमांड को, दो सीटों का, दो कैबिनेट बर्थ का जो हमारा हक है, यह बात हमारे खड़गे जी ने और राहुल गांधी जी ने कही। और ये सामने किन के हुई? माननीय मुख्यमंत्री जी के सामने। हम तो ये विश्वास करते, हम तो ये विश्वास करते रहे कि वो मीटिंग ख़त्म हुई, दूसरे तीसरे दिन हो जाएगा।
उसमें सीएम भी बोल दिए थे,
फिर हम लोग मिले और मिलने के बाद भी अभी तक ये विस्तार नहीं हो सका। तो ये अफसोसनाक बात है, तकलीफ दे वाली बात है कि साथी का दिल बड़ा होना चाहिए, उसमें क्या दिक्कत है।
लेकिन आरजेडी का बोल रहे हैं कि दिल बड़ा होना चाहिए, लेकिन सीएम ने तो पहले ही बोल, उसी समय बोल दिए थे कि अब तो आप अलायंस किए थे आरजेडी के साथ, तो अब ये लेकिन सीएम ने तो पहले ही बोल, उसी समय बोल दिए थे कि अब तो आप अलायंस किए थे आरजेडी के साथ, तो अब ये तय करेंगे, लेकिन अभी दिल नहीं दिखा रहे हैं।
यही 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 बात हम भी कह रहे हैं कि हम अपने जो हमारा जेन्युइन बात है उस पर कायम है। इनजेन्युइन होता, गलत होता, एक का तो वादा करके आए थे ना भाई राष्ट्रीय जनता दल वाले, दूसरे की बात तो इसलिए हो गई कि उन्होंने कहा कि नहीं नहीं हम तो दो के ही डिमांड पे थे कि वामपंथ को भी देना है, तो ना आप वामपंथ को दिए या उन लोगों ने लिया और जो हमारा हिस्सा है वो भी हमको नहीं दे रहे हैं।
संख्या बल।
तो ये तो एक तकलीफ़ की बात है। राष्ट्रीय जनता दल से मैं कहना चाहता हूँ, सब साथी हैं और सब अलायंस के हिस्सा हैं कि इसको जितना जल्द हो उसको कर देना चाहिए।
लेकिन आपने एक्सेप्ट भी किया कि आप bihar में सबसे छोटे में मतलब संख्या में है, तो लेकिन क्यों कांग्रेस की नेशनल पार्टी होते हुए bihar में तवज्जो नहीं दिया जा रहा है? आप कहा जाता है कि इंडिया अलायंस के सबसे बड़े सहयोगी में कांग्रेस है, तो इस तरह से क्यों bihar में नहीं आप लोगों को तवज्जो दिया?
तो अब इस पर हम क्या बोल सकते हैं? अपने ही घर के अंदर कोई हमको bihar के अंदर, अगर वो हिस्सेदारी जो जो कि जिसका वादा किया वो नहीं दे, तो हम इस पर सरफुटौल तो नहीं करेंगे। हम लोग हम लोग हम लोग इंडिया हम लोग नहीं, हम लोग इंडिया गठबंधन के हिस्सा हिस्सेदार हैं, संजीदा, गैर संजीदा लोग नहीं।
तो कांग्रेस क्या करेगा? कांग्रेस इसे ऐसा ही सहते रहेगा।
जैसा कि मैंने कहा, संजीदा लोग हैं और इंडिया गठबंधन में हमारा लक्ष्य जो है वो भारतीय जनता पार्टी है। उस लक्ष्य की प्राप्ति के लिए तो हम कोई भी सेक्रीफाइस करते हैं, हमेशा किया है।
तो फिर सेक्रीफाइस करिएगा, नहीं देगा तो आप लोग शांत रहिएगा।
अभी तो, तो ऐसा थोड़े है कि हम इंडिया गठबंधन के खिलाफ हो जाएंगे। उस तरह का हमारा बचकाना मामला न हमारे शीर्ष नेतृत्व का होता है, न हम लोग का, हम जैसे कार्यकर्ता का होता है। हम ये डिमांड है और करते रहेंगे, बाकी काम तो आगे का है। आप उनसे प्रश्न पूछे, मेरे से प्रश्न पूछने के बाद राष्ट्रीय जनता दल के हमारे मित्रों से जाके पूछिए कि उन उनके सामने जो आपने वादा किया था उसका क्या हुआ।
तो क्या कुछ कर रहे थे कांग्रेस के विधायक दल के नेता डॉक्टर शकील अहमद खान, आपने सुना। इस तमाम खबरों बने रहे News4Nation के साथ। नमस्कार।